के जीना मांगने वाली चीज नहीं है, मौका उसका जिसने छीना। गिरना उठना उठ के चलना, चढ़ जा अंबर जीना जीना। याद रहे ये शर्त सफर की, पीछे मुड़ के देख कभी ना। जीत का जुनू है तो हार सोचना क्यों, जब जिंदगी है एक ही दो बार सोचना क्यों। मैं परिंदा क्यों बनूं, मुझे आसमां बनना है। मैं एक पन्ना क्यों रहूं, मुझे दास्तां बनना है। मैं परिंदा क्यों बनूं, मुझे आसमां बनना है। कोई तो वजह है जो जिद पे अड़ी है ये धड़कने, यही तो मजा है किया जो किसी ने नहीं हम करें। ललकार की घड़ी है ये बेकार सोचना क्यों, जब जिंदगी है एक ही दो बार सोचना क्यों। मैं बनना है, मैं एक पन्ना क्यों रहूं, मुझे दास्तां बनना है। मैं परिंदा क्यों बनूं, मुझे आसमां बनना है।
जय अड्डा, जय जय बिहार।
नमस्कार, आदाब, प्रणाम, स्वागत है आप सभी का बिहार अड्डा में। कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ सभी लोग अच्छे होंगे और आज की हमारी इस प्यारी सी शुरुआत के लिए तैयार होंगे। मुझे पता है आप लोग सोच रहे होंगे कि आज कुछ अलग था, आज टॉपिक कुछ ऐसा दिखाई दिया जो कि समझ में नहीं आया। क्या था टॉपिक, क्या कहना चाहते थे उस टॉपिक के माध्यम से? तो आप सभी के साथ कुछ चीज़ें शेयर करनी है मुझे। और सबसे पहले तो कर दीजिए सब लोग सेशन को शेयर, क्योंकि ये सेशन सब तक पहुंचना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आज मैं लिखवाऊंगी आप लोगों का सिलेबस। ठीक है, तो आज सिलेबस पर भी बात होगी, आज काफ़ी सारी चीज़ों पर बात होगी एक साथ। तो सब लोग एक बार ज़रा जल्दी से सेशन को सभी बच्चों तक शेयर कर दो। Good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon, good afternoon. आज मैं अचानक से एक भजन गा रही थी अभी बैठकर दो मिनट पहले, तो याद आया अरे तुम लोगों की क्लास है यार, तुरंत भागना है, दौड़ना है। तो आई दौड़ दौड़ कर। इससे पहले आप लोगों के लिए बिहार डीएलएड और बीएड की जो क्लासेस चल रही हैं वो क्लासेस थी, कुछ मिनट मिलते हैं बीच में, सोचा कुछ गुनगुना लिया जाए। जय माता दी, गुड आफ्टरनून, नमस्ते।
हाँ, जय अड्डा जय बिहार जी। चलिए शुरुआत कर ली जाए। आज का सेशन थोड़ा अलग है, आज मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगी नहीं, कुछ और बताऊंगी। बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं जो आप लोगों को बतानी है, तो उस पर आज बात करूंगी, है ना। अच्छा, वो भजन आप लोगों ने सुना था सरस्वती पूजा के दिन ना, वो था ना ऐसे, वीर हनुमाना अति बलवाना, राम नाम रटियो रे, प्रभु मन बसियो रे, वीर हनुमाना अति बलवाना, राम राम रटियो रे, प्रभु मन बसियो रे। तो वही है, है ना। चलो बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। नहीं, तुम लोगों के लिए तो ठीक है, मेरे लिए थोड़ा हेक्टिक हो जाता है। तुम लोगों को बीच में शायद रेस्ट मिलता भी होगा। हम लोग तो भैया तुम ही हमारा रेस्ट हो, तुम ही लोग हमारा पीस हो, और तुम ही लोग हमारा रेस्ट इन पीस भी हो। <laughs> चलिए शुरुआत कर लेते हैं, है ना। आज मैं आप लोगों को जो टॉपिक लिखवाने वाली हूँ, वो सारे टॉपिक आप लोग अपनी कॉपी के फ्रंट पर लिख लीजिएगा, और जैसे जैसे आपको चीज़ें करते रहना है वैसे वैसे आपको चीज़ें लिखता भी रहना है, ठीक है। तो देखो, सबसे पहले तो हम बात करेंगे स्ट्रेटेजी पर। आज स्ट्रेटेजी पर बात करेंगे। देखिए, आपके एस्टेट की परीक्षा के बारे में सबसे पहले मैं जानकारी दे दूं कि आपकी एस्टेट की परीक्षा मई में होनी है। पता है आप लोगों को, मई में आप लोगों की एस्टेट की परीक्षा होगी, आपके इलेक्शंस के बाद। किसके बाद? इलेक्शंस के बाद आपकी परीक्षा होगी, ठीक है। और ये तो है 1.0 पहला फेज एस्टेट का। जो एस्टेट का दूसरा फेज आएगा, है ना, एस्टेट का जो आपका दूसरा फेज आएगा। शुक्रिया शुक्रिया शुक्रिया, धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। आपका जो एस्टेट का दूसरा फेज आएगा, STET phase 2, वो भी आपका जुलाई में आ जाएगा, जून जुलाई में, और उसके बाद सितंबर में पेपर होगा, ठीक है। तो आपके पास अभी समय है तैयारी के लिए। अगर कोई बच्चा ऐसा है जो तैयारी नहीं कर पाया था तो भाई वो ज़रूर तैयारी कर लो, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम लोगों को ये तैयारी करनी ही है। अब बात कर लेते हैं थोड़ा सा सिलेबस पर कि हमें क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है। बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे हम तो सिर्फ एस्टेट देंगे। मुगालते में मत रहना, क्योंकि एस्टेट के तुरंत बाद बहुत समय नहीं मिलेगा, बीपीएससी 4.0 भी आ जाएगा। तो तैयारी उस हिसाब से करो कि आप लोग अपना एस्टेट भी दे पाओ और आप लोग अपना बीपीएससी भी अच्छे से दे पाओ, ठीक है। चाहे वो TRE 3.0 हो और चाहे वो आपका TRE 4.0 हो, ठीक है, ये दोनों आपके कवर अप हो जाएं अच्छे से, इस हिसाब से तैयारी करो, ठीक है ना। बीपीएससी, बीपीआर, BPSC का जो TRE 3.0 है वो भी मुझे जितना अनुमान है वो मई में ही होना चाहिए, मई एंड में, मतलब आपके इलेक्शंस के बाद, ठीक है। तो ये आपकी परीक्षाएं हैं जो आगे अलाइंड हैं, होनी है, ठीक है। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं हम लोग कि हमें तैयारी करनी कैसे है, हम अपनी स्ट्रैटेजी क्या बनाकर चलेंगे, क्या-क्या आप लोगों को पढ़ना है। सबसे पहले मूल चीज़ें पढ़ेंगे जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हैं, उन्हें हम यहाँ लिखेंगे, ठीक है। जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है उन टॉपिक्स को मैं यहाँ लिखूंगी, जो जो आपको पढ़ना है इंट्रोडक्शन में, ठीक है। फिर उसके बाद में जो थोड़े से कम इंपॉर्टेंट हैं, जो सिर्फ इंपॉर्टेंट हैं, उन टॉपिक को हम यहाँ लिखेंगे, ठीक है। और जो थोड़ा कम करके भी काम चल जाएगा, फिर उसके बाद हम उन्हें पढ़ेंगे, मतलब कि जो कैजुअल टॉपिक हैं, ठीक है, जो कैजुअल हैं उन्हें हम यहाँ लिखेंगे, ठीक है। तो देखिए आप लोगों की जो तैयारी कराई जाएगी वो इस हिसाब से कराई जाएगी कि अब हमारे पास पर्याप्त समय है, हम फिर से तैयारी को शुरू कर सकते हैं। हाँ बिल्कुल, शुरू से कब स्टार्ट होगी रिया, वही बता रही हूँ, शुरू से ही स्टार्ट हो रही है आज से। आज मैं आप लोगों का इंट्रोडक्शन कराऊंगी, संगीत के बारे में इंट्रोडक्शन कराऊंगी, कुछ चीज़ें आपको बताऊंगी, ठीक है। और भी कई सारी चीज़ें हैं जो आप लोगों को आज बतानी है, तो उस बाबत ही मैं आप लोगों से आज जुड़ रही हूँ। ज़रूरी होती है स्ट्रैटेजी पर बात करना भी, क्योंकि अब आपके पास नया फेज़ है, तो आज से आपका नया फेज शुरू हो रहा है एस्टेट के लिए। एस्टेट के लिए मैं दोबारा से एक फेज शुरू कर रही हूँ जिसमें आप लोगों को सारी की सारी चीज़ें कराऊंगी, ठीक है। चलो तो देखो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कौन कौन से टॉपिक हैं जिन पर आपको सबसे ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। उसमें आपका हो जाएगा सबसे पहले तो राग एवं उनका परिचय, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दूसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक जो इसके बाद आता है, ताल एवं उनका परिचय, ये दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। तीसरा, संगीतज्ञ एवं उनकी जीवनी, तीसरा इंपॉर्टेंट टॉपिक, ठीक है। चौथा इंपॉर्टेंट टॉपिक आपका ग्रंथ एवं ग्रंथकार, ये चौथा इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाएगा आपका। पांचवा इंपॉर्टेंट टॉपिक संगीत का इतिहास, ठीक है। और संगीत के इतिहास में भी कौन सा इतिहास, ये प्राचीन और मध्यकाल की बात ज़्यादा करेगा, ठीक है। प्राचीन और मध्यकाल का इतिहास आपका ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। हाँ बिल्कुल बीपीएससी वालों के लिए भी इक्वल इंपॉर्टेंट है जितना इंपॉर्टेंट ये एस्टेट वालों के लिए। ऐसे समझो, अगर मैं थोड़ा सा मतलब सीधे सीधे कहूँ तो देखो, जैसे ईमानदारी के साथ बताऊँ, ये है आपका बीपीएससी, ठीक है, और इस बीपीएससी में ऐसे समझो ये है आपका एस्टेट। अब एस्टेट का तो पूरा का पूरा बीपीएससी के भीतर आ गया कि नहीं, लेकिन सारा बीपीएससी सारे एस्टेट में कवर नहीं होता, ठीक है, लेकिन पूरा एस्टेट बीपीएससी में कवर हो जाता है, ऐसे समझ सकते हो आप लोग, ठीक है। तो देखो, अगर मैं बात करूं प्राचीन और मध्यकाल के संगीत के इतिहास की, उससे आपको बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेंगी, ठीक है। और इसके अलावा जो आपका इम्पोर्टेंट टॉपिक बचता है वो हो जाएगा आपका आ, बहुत इम्पॉर्टेंट आपका कौन सा बचेगा, सांगीतिक शब्दावली। ये आपके मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इनसे आपको सीधा ये वाली सारी चीज़ें करनी है। सबसे पहले जो ये हैं ये तैयार होनी बहुत ज़रूरी है, मतलब ये तैयार होगी तो समझिए आपकी बहुत सारी चीज़ें हल हो गई, ठीक है। तो ये तो हमें करना ही करना है। अब आते हैं इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पर, जो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट से कम इंपॉर्टेंट है, लेकिन वैसे कम इंपॉर्टेंट नहीं है। वहाँ से क्वेश्चंस का जो कह लो कि मार्जिन रहेगा वो यहाँ से कम रहेगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स में से क्या क्या आ जाएंगे, तो देखो इंपॉर्टेंट टॉपिक में कई सारे टॉपिक हैं, हम लोग थोड़ा सा इसको विस्तृत रूप में लिखेंगे, ठीक है। इसको हम थोड़ा विस्तृत रूप में लिखेंगे। देखो इंपॉर्टेंट टॉपिक में कौन कौन से टॉपिक आएंगे आपके, अलग अलग करके लिख लेते हैं ताकि आप लोग इसको याद रख पाओ। सबसे पहले इंपॉर्टेंट टॉपिक में आता है आपका जितने भी आपकी मूर्छना है, जितने भी आपके ग्राम हैं, ठीक है, मूर्छना, ग्राम, ठीक है, राग वर्गीकरण, अलग अलग समय का राग रागांग है ना, दशविध राग वर्गीकरण, ये सारी चीजें आ गई इसमें, ठीक है। और देखो इसके अलावा क्या हो जाएगा, मूर्छना ग्राम वगैरह हो गया, राग वर्गीकरण हो गया, और तुम्हारा क्या बचता है, हम्म, कुछ चीज़ें और बचेंगी, रुको ज़रा, मैंने कुछ चीज़ें लिखी भी हैं, एक सेकेंड रुकना ज़रा, ठीक है, मैं थोड़ा सा याद कर लूँ क्या क्या चीज़ें कुछ बची ना हो आपकी। मैंने और क्या, हाँ, गायन के घराने, एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक, गायन के घराने, ठीक है, गायन के घराने हो गए। और इम्पॉर्टेंट टॉपिक हो जाएगा आपका गायन के घराने हो गए। लयकारी एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है आपका, लयकारी से प्रश्न आ सकता है, ठीक है, लयकारी हो गया। और मैं बता देती हूँ, इसके अलावा क्या हो जाएगा, आम, हाँ, कर्नाटकी पद्धति लिख लो, ये आपका इम्पोर्टेंट में ही आएगा, कर्नाटकी संगीत पद्धति और कर्नाटकी ताल पद्धति, ठीक है, ये इम्पोर्टेंट हो जाएगा आपका। इसके अलावा पाश्चात्य संगीत पद्धति, पाश्चात्य संगीत आपको अच्छे से करना है, ये आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक में आएगा, ठीक है। और बता देती हूँ, देखो ये जितनी चीज़ें लिखवा रही हूँ ना, ये दोबारा दोबारा नहीं लिखवाऊंगी, आज लिखवा रही हूँ, समझो आज आपके लिए ये बहुत महत्वपूर्ण हो जाएगा कि आपको ये समझ में आ जाए पढ़ना क्या है और किस स्तर से पढ़ना है, सबसे पहले क्या, फिर उसके बाद क्या, फिर उसके बाद क्या, इस तरीके से पढ़ना है, ठीक है। तो ये हो गया पाश्चात्य संगीत हो गया, कर्नाटकी संगीत हो गया, आ, और तुम्हारा क्या बचता है, कुछ बच नहीं जाए। हाँ, आपके सारे वाद्य हो गए, वाद्य वर्गीकरण एवं प्रकार, ठीक है, एक ये इंपॉर्टेंट हो गया आपका। मैंने ग्रंथ एवं ग्रंथकार लिख दिया है, और कुछ नहीं बचा है ना इसमें। हाँ, श्रुति स्वर व्यवस्था एक आपकी बचती है, श्रुति स्वर व्यवस्था, श्रुति स्वर व्यवस्था, ठीक है, ये लिख लेना आप, श्रुति स्वर व्यवस्था। तो ये आपके इंपॉर्टेंट टॉपिक हो गए। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, एक मिनट एक मिनट, कुछ और ना छूट जाए। आ, हाँ चलिए, ये आपके इम्पॉर्टेंट टॉपिक हो गए। देखो इम्पॉर्टेंट और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये आपको पहले कवर अप करने हैं सारे, ठीक है ना। ये जितने भी टॉपिक हैं ये आपको पहले कवर करने हैं, सबसे पहले आपको वो कवर करना है, फिर उसके बाद आपको ये कवर करने हैं। अब तीसरे नंबर पर जो आपको कवर करना है वो क्या है वो भी बता दूं। जो कैजुअल टॉपिक हैं अब उनकी बात कर लेते हैं ज़रा। कैजुअल टॉपिक में आप लोग सोच रहे होंगे कि दीदी ने अभी तक बिहार के संगीत घराने और ये सब क्यों नहीं लिखा, उस पर भी बात करेंगे, वो मैंने क्यों नहीं लिखा वो भी बताऊंगी, ठीक है ना। तीसरा लिख लो सब लोग। तीसरे कैजुअल टॉपिक में कौन कौन से आ जाएंगे, इसमें सबसे पहले तो आप लोग लिख लो सभी संगीतज्ञों के स्वर, संगीतज्ञों के स्वर लिख लो। यहाँ से प्रश्न पूछे जाने की संभावना हालांकि बिल्कुल ना के बराबर है, लेकिन फिर भी अगर पूछा जाए तो आप लोगों को ये याद रखना है, ठीक है। और बता देती हूँ, इसके अलावा सांगीतिक शब्दावली में छोटी छोटी बानियाँ हो गई, बानियाँ हो गई, है ना, गायन के प्रकार हो गए, गायन की विधाएं हो गई, और आपका और लिखवा देती हूँ, गायन की विधाएं हो गई। इसके अलावा इसके अलावा क्या हो गया आपका, हाँ आंदोलन वगैरह हो गया, आंदोलन संख्या, है ना, श्रुति संख्या, पुरस्कार, सम्मान, और आपका आ, और क्या बचता है, फिर बचता है आपके बिहार के घराने, बचता है बिहार का लोक संगीत, और फिर बचते हैं आपके बिहार के आ, इसको यहाँ मत लिखो, एक मिनट, वो आगे लिखवा देती हूँ, लोक गायन लिख लो सीधा, ठीक है, लोक गायन। देखो कोई टॉपिक छूटा नहीं है ना, कोई टॉपिक छूटा हो तो याद दिलाओ, कोई और टॉपिक छूटा तो नहीं है तुम्हारे हिसाब से? सारे टॉपिक लिख दिए हैं मैंने या कोई छूट गया है? उपनाम मैंने लिख दिया है शायद, लिखा है कि नहीं? नहीं लिखा है, चलो उपनाम भी लिख दूंगी। और कुछ बचा है उपनाम के अलावा? उपनाम के अलावा कुछ बचा है? तुम्हें याद आ रहा हो तो बताओ। उपनाम के अलावा जो मैं कुछ लिखना भूल गई हूँ, वैसे मेरे हिसाब से तो कुछ नहीं भूली हूँ मैं। हम्म बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बीपीएससी का शाम को करेंगे, बीपीएससी का शाम को सात बजे इंट्रोडक्शन क्लास है, ठीक है। और यही मैं आपको ईएमआरएस के बारे में भी बताते हुए चलूँगी कि ईएमआरएस में भी ये, हाँ ठीक है। और कोई नहीं, नाद वगैरह तो सब हो गए है ना, सांगीतिक शब्दावली में आ गए वो। और देखो अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं, मैं मानकर चल रही हूँ सबसे अलग जो चीज़ें हो जाएंगी, विधाओं के प्रकार हो गया, सबसे अलग जो चीज़ें हो जाएंगी यहाँ पे लिख लेना। हाँ, बिहार का लोकवाद्य हो गए, ठीक है, लोक नृत्य हो गए, ये सब हो गया। मतलब बिहार का जो कल्चरल जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी आ गई, ठीक है, ये हो जाएगा। इसके अलावा कोई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक नहीं है। एक्स्ट्रा में मैंने आपको चीज़ें पढ़ाई हूँ तो बात अलग है कि भाई अगर आ जाए बाई चांस तो वो ऐसी चीज़ें हैं जो बाई चांस आ जाएंगी, ठीक है। गायन समय वो रागों, राग और उनके परिचय में ही आ जाएगा, राग और परिचय में ही हम गायन समय वगैरह पढ़ेंगे। एक चीज़ और बच जाती है, वो तुम लोगों ने मुझे याद नहीं दिलाई, कोई बात नहीं, मुझे याद आ गई, मैं बता देती हूँ क्या। एक मिनट, एक चीज़ और बची है आपकी, वो है आपका इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स में से, ठीक है। ये तो कैजुअल हो गए, अब इम्पॉर्टेंट में से देखो क्या बचा है। इम्पॉर्टेंट में से एक बच गया है आपका, हाँ, वाद्य का संक्षिप्त परिचय, भाग वाग पूछ सकता है आपसे, ठीक है। ये और बच गए हैं, ठीक है, ये बच गए हैं आपके। बाकी सारे टॉपिक मैंने लिख दिए और जिस सीक्वेंस में लिखे हैं उसी सीक्वेंस में आपको इन टॉपिक्स को पढ़ना है। कुल जमा मजमून ये है कि जैसे जैसे लिखा है वैसे वैसे हमें पढ़ते जाना है, ठीक है। अब थोड़ा सा मैं आपसे संगीत की बेसिक चीज़ों पर बात कर लेती हूँ। मुझे पता है कि बहुत सारे बच्चे यहाँ पर संगीत की बेसिक चीज़ों के बारे में नहीं जानते हैं, आज भी नहीं जानते हैं, ठीक है। शुरुआत कैसे करोगे पढ़ने की वो बता रही हूँ, और जो इम्पोर्टेंट बुक्स हैं जो आप लोगों के पास होनी चाहिए वो बता रही हूँ। देखो, कहने को तो ये है कि आप कोई भी बुक मत लो, वो भी आपके ऊपर है, लेकिन अगर आप लोग ये चाहते हो ना कि मतलब आप लोगों को अच्छे से पढ़ना है, आपको वाकई पढ़ाने के लायक पढ़ना है, तो मैं अगर उसकी बात करूं तो देखो कौन-कौन सी बुक्स हैं जो आप फॉलो कर सकते हो। अगर मैं बुक्स की बात करूं तो सबसे पहले तो आप सभी के पास एनसीईआरटी की बुक होनी चाहिए। सबसे पहली बात क्या होना चाहिए आपके पास? एनसीईआरटी की बुक्स होनी चाहिए। अब एनसीईआरटी में दो बुक हैं, एक गायन की है और एक वादन की है। आपके पास दोनों होनी चाहिए, ठीक है। गायन वादन दोनों बुक आपके पास होनी चाहिए, ठीक है। हाँ, वो बताऊंगी, चिंता मत करो। दूसरा देखो, आपके पास एनआईओएस की बुक होनी चाहिए। विश्वास पूरी तरीके से किसी बुक पर मत करना, सब बुक्स में कहीं ना कहीं छोटी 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 गलतियां आपको मिलेंगी, ठीक है। संगीत सम्मेलन पूछे जाने की संभावना बिल्कुल ना के बराबर है, इसलिए मैंने उसको नहीं लिखा, क्योंकि एस्टेट में वो कहीं भी दिया भी नहीं गया सिलेबस में, ठीक है। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आप लोगों को दिया नहीं है, लेकिन फिर भी मैं कहती हूँ कि नहीं आप लोगों को ये पढ़ना चाहिए, वो मैं खुद भी कराती रहती हूँ, उसके लिए परेशान मत होना तुम लोग, ठीक है। हाँ, और देखो इसके अलावा एनआईओएस की बुक आपके पास होनी चाहिए।
पूरी तरीके से विश्वास इस पर भी मत करना, पूरी तरीके से विश्वास आप लोग एनसीईआरटी पर भी मत करना, ठीक है। एनसीईआरटी की बुक कहाँ से मिले मैं वो भी बता दे रही हूँ। ऑनलाइन सर्च करना गूगल पर एनसीईआरटी बुक म्यूजिक डाल के, ठीक है, करोगे आपको एनसीईआरटी ऑफिशियल चैनल पर वो बुक मिल जाएगी। मतलब वेबसाइट है एनसीईआरटी की, वहाँ जाकर आप लोग अलग अलग बुक को डाउनलोड कर सकते हो। डाउनलोड करने के लिए स्पेस रखना, ये सारी चीज़ें, ठीक है, वो आराम से आपको ऑनलाइन फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी, उसके लिए कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। चलो बाकी देखो, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करती हूँ कि मैं आपको एनसीईआरटी की बुक भी पढ़ाऊँ, मैं आप लोगों को एनआईओएस की बुक भी पढ़ाऊँ, मैं आपको बाकी सारी चीज़ें भी कराती रहूँ थोड़ी थोड़ी। जो सांगीतिक ग्रंथ हैं, अच्छे ऑथेंटिक सांगीतिक ग्रंथ हैं, वहाँ से कोशिश करती हूँ कि क्वेश्चंस आप लोगों को कराती रहूँ, ठीक है ना। तो ये सारी की सारी चीज़ें। अच्छा, एनआईओएस की बुक आपके पास होनी चाहिए। कायदे में आपके पास राग परिचय के चारों भाग होने चाहिए, ठीक है, चारों भाग आपके पास राग परिचय के होने ही चाहिए, होने ही चाहिए। इट इज़ कंपल्सरीली इंपॉर्टेंट कि आपके पास ये चारों बुक हों, ठीक है ना। ये चारों बुक आपके पास नहीं, उसको प्रियंका देखो, जो भी बच्चा मेरे साथ जुड़ा हुआ है बैच में, उसको बुक खरीदने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, एक बात ज़रूर है, मैं, मैं मतलब छोटा छोटा अगर मैं कहना चाहूँ तो, कि अगर आप ये चाहते हो कि बुक नहीं लेनी है तो ठीक है, आपका एग्ज़ाम तो क्वालिफाई हो जाएगा, एग्ज़ाम के लिए तो बिल्कुल चिंता मत करो, जितना करा रही हूँ उतना आराम से मिल जाएगा आपको, ठीक है ना। लेकिन मैं, हाँ कोई बात नहीं, सिक्स टू एट के लिए संगीत दिग्दर्शिका बिल्कुल ठीक है, श्री भगवान जी गलत नहीं कह रहे हैं आप, संगीत दिग्दर्शिका तो है ही बुक, इसके अलावा भी बुक है, है ना, एक एक चैप्टर वाइज भी है, वो भी आप लोग डाउनलोड कर लेना, ठीक है ना। हाँ, एक चीज़ और, एक चीज़ और, राग परिचय के चारों भाग पूरी तरीके से सही नहीं है, उसमें कहीं ना कहीं त्रुटियां हैं, तो उसको क्रॉस चेक करने के लिए आपके पास और अच्छी बुक्स होनी ज़रूरी हैं, ठीक है। तो देखो, राग परिचय हो गया चार भाग, इसके अलावा एक किताब, भले ही आप मेरे बैच में हो या नहीं हो, ये किताब सबके पास होनी चाहिए अगर कोई बच्चा संगीत के लिए सीरियस है तब, ठीक है। बाकी तो आपकी मर्जी है, हो या नहीं हो उसके लिए कोई बात मतलब कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये है कि अगर कोई बालक वाकई इंपॉर्टेंट समझता है इस बात को, वाकई समझता है कि नहीं उसके पास होनी चाहिए, तब बोल रही हूँ कि नहीं भाई हमें हमें वाकई संगीत को सीरियस लेना है, तो क्रमिक पुस्तक मालिका होनी चाहिए आपके पास, ठीक है। क्रमिक पुस्तक मालिका शुरू के दो भाग ले लेना, ठीक है, दो भाग ले लेना, पहला और दूसरा भाग कम से कम ले लो, दो भाग कम से कम ले लेना उसके, ठीक है ना। तो ये आपके पास क्रमिक पुस्तक मालिका एक ऐसी बुक है जो मुझे लगता है कि हर स्टूडेंट के पास होनी चाहिए। हालांकि ईश्वर की दुआ से मेरे पास तो छः के छः भाग हैं, लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि आप लोगों के पास कम से कम दो भाग होने चाहिए, ठीक है ना। हाँ, अब देखो, इंडियन आर्काइव्स करके आपको बहुत सारी अलग अलग तरह की चीज़ें मिल जाएंगी, वहाँ से अलग अलग तरह की अच्छी अच्छी बुक्स मिल जाएंगी, लेकिन वही है कि आप उसे पढ़ोगे या नहीं ये भी मैटर करता है। आप ईमानदारी के साथ बताऊं, 90% बच्चे वो किताब पढ़ेंगे नहीं। उसके पीछे कारण है, इतनी मोटी किताबें पढ़ेगा कौन? साढ़े छः सौ साढ़े आठ सौ पेज की किताब है, मुझे नहीं लगता आप में से कोई भी पढ़ेगा, समझ रहे हैं ना। तो ये हो गया। क्रमिक पुस्तक मालिका आप लोग मंगा सकते हैं, ऑनलाइन भी मंगा सकते हैं। कोशिश करना क्रमिक पुस्तक मालिका आपकी जो भातखंडे जी की है, हिंदी अनुवाद, वही मंगाना, ठीक है। कोई और बुक मत मंगा लेना, ठीक है। और बता दिए इसके अलावा कौन सी बुक आपके पास होनी चाहिए। आपके पास होनी चाहिए भातखंडे संगीत शास्त्र, ठीक है ना। भातखंडे संगीत शास्त्र बुक आपके पास होनी ही चाहिए। ये एक ऐसी किताब है जिससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा, समझ रहे हैं ना। ये किताब ऐसी है जिसके चारों भाग आपके पास होने चाहिए, मतलब इट इज़ कंपलसरी कि ये हर बच्चे के पास हो, ठीक है ना। तो अगर आप लोग खुद से तैयारी कर रहे हैं तो ये सारी किताबें आपके पास होनी, ये तो खुद से कर रहे हो या मेरे साथ मिलकर कर रहे हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, ये किताब तो सबके पास होनी चाहिए। क्रमिक पुस्तक मालिका भाग एक भाग दो, कम से कम भाग एक तो पहले खरीद ही लो, भाग दो आप बाद में भी खरीद सकते हो, लेकिन भाग एक तो पढ़ लो, ठीक है ना। तो ये आप लोगों को तैयार करना है, ये आपके पास होनी चाहिए, ये किताब आपके पास होनी चाहिए क्रमिक पुस्तक मालिका, ठीक है। बाकी मार्केट में ढेरों किताबें आपको इधर उधर देखने को मिलेंगी। मैं एक ही चीज़ कहूँगी आप लोगों से कि भाई आप जितना भी पढ़ रहे हो, आप जितना भी मार्केट में देख रहे हो, उसकी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं है अगर वो किसी अच्छे राइटर की किताब नहीं है तो, ठीक है। कॉम्पिटिटिव किताब पर विश्वास करना बहुत मुश्किल हो जाता है, है ना, क्योंकि उसकी कोई ऑथेंटिसिटी नहीं होती, उसका कोई पता नहीं होता कि वो सच में किताब जिसने लिखी है सोच समझ के अच्छे से लिखी है नहीं मिली है, नहीं लिखी है, ठीक है। आ, नहीं बुक नहीं है तो एग्जाम के पास नहीं होगा निशा, मैंने पहले ही कहा कि आप लोगों को ये सारी किताबें रखनी है तब जब आप सेल्फ स्टडी कर रहे हो। जब आप लोग सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो ये सारी किताबें आपके पास होनी चाहिए। इन्हीं किताबों से आपका बीपीएससी भी क्वालिफाई हो जाएगा, इन्हीं किताबों से आपका एस्टेट भी क्वालिफाई हो जाएगा। इतनी किताबें अगर आप लोग अच्छे से कर लेते हो तो, ठीक है। और एक और चीज़ बता दूं, ये तो हो गई बुक की बात। अब आप लोगों को और क्या क्या, मतलब कैसे कैसे पढ़ना है। देखो पढ़ते समय आप लोग, मान लो मैं म्यूज़िक की शुरुआत ही बता रही हूँ कि कैसे आप लोग पढ़ना शुरू करोगे। सबसे पहले क्या पढ़ना चाहिए संगीत में? सबसे पहले संगीत के उद्भव के बारे में पढ़ो, संगीत का उद्भव कैसे हुआ, ठीक है। इसके बारे में जितने भी मत हैं वो सारे मत पढ़ो, अलग अलग लोगों ने अलग अलग मत दिए हैं, यहाँ से शुरुआत करना, ठीक है ना। तो ये आप लोगों को पढ़ना है, संगीत का उद्भव कैसे हुआ। फिर संगीत की उत्पत्ति के बाद संगीत का आधार ग्रंथ क्या है, यहाँ से पढ़ना शुरू करो, है ना। संगीत का आधार ग्रंथ जो कि हमें पता है कि भाई सामवेद है, ठीक है, सामवेद संगीत का आधार ग्रंथ कहा जाता है। सबसे पहले संगीत के बारे में जो लिखित जानकारी मिलती है वो सामवेद में मिलती है, ठीक है ना। फिर इसके बाद अगर मैं बात करूं सामवेद के बाद, तो फिर आपको नाट्यशास्त्र के विषय में पढ़ने को मिलेगा। नाट्यशास्त्र जिसको भरत मुनि जी ने लिखा है, ठीक है। फिर आप ये पढ़ोगे भरत मुनि जी के नाट्यशास्त्र में जो अंतिम छह अध्याय हैं, अंतिम मतलब बिल्कुल अंतिम नहीं, अंतिम के अध्यायों में छह अध्याय, अंतिम छह अध्यायों में आपको, हालांकि इसमें कितने अध्याय हैं, छत्तीस अध्याय हैं, लेकिन अट्ठाईस से लेकर अट्ठाईस, उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस, तैंतीस, तैंतीसवें अध्याय तक आप लोगों को क्या मिलेगा? हाँ बिल्कुल बिल्कुल। तो देखो ये छह अध्याय जो है, अंतिम छह अध्याय इसके नाट्यशास्त्र के, वहां आपको संगीत की विवेचना मिलेगी, रस के बारे में पता चलेगा यहाँ से आपको, है ना। सातवां, छठा और सातवां अध्याय जो रस के बारे में बताता है संगीत का, ठीक है, मतलब नाट्यशास्त्र की बात कर रही हूँ, तो नाट्यशास्त्र के बारे में अच्छे से पढ़ लेना। फिर आप लोगों को आ, संगीत रत्नाकर के बारे में पढ़ने को मिलेगा। संगीत रत्नाकर मतलब कि बात कर रहे हैं हम किसकी, शारंग देव जी की, ठीक है। ये कुछ महत्वपूर्ण नाम बता रही हूँ शारंग देव जी की। संगीत रत्नाकर में कौन कौन सी चीज़ें कैसे कैसे दी गई हैं, इन सब के बारे में अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। फिर थोड़ा सा संगीत पारिजात के बारे में पढ़ना, संगीत पारिजात के बारे में पढ़ना, संगीत पारिजात में क्या दिया गया है, कैसे दिया गया है, ये सब अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। छोटी छोटी चीज़ें हैं, किसने कौन सी किताब लिखी, कब लिखी, है ना, कौन किस किताब का लेखक है, ये सब छोटी छोटी चीज़ें आप लोग, उपनाम वगैरह हो गई, ये सारी चीज़ें, चीज़ों पे आप नज़र मार लेना। हालांकि ये सारी चीज़ें मैं कवर करने की कोशिश करती हूँ कि आपकी ऑलमोस्ट कवर हो जाए क्वेश्चंस के माध्यम से, मतलब जो मैं मिक्स क्वेश्चंस आप लोगों को कराती हूँ, ठीक है। चलो तो ये हो जाएगा। इसके अलावा आपको क्या क्या पढ़ना चाहिए, कैसे कैसे शुरुआत करनी चाहिए। जब आप ये सब पढ़ के निपट जाओ, ये सारी चीज़ें संगीत पारिजात वगैरह, फिर आप क्या करना, भातखंडे जी को पढ़ो सबसे पहले, ठीक है। सबसे पहले आप भातखंडे और पलुस्कर जी को पढ़ो, उसके बाद किसी और को पढ़ो। इन दो लोगों को पहले पढ़ो, पलुस्कर जी हो गए और भातखंडे जी हो गए, इन दोनों की आप स्वरलिपि पद्धति पढ़ो। वो इसलिए नहीं कि पेपर में आएगी, वो इसलिए कि आपको संगीत समझ में आना शुरू हो जाएगा। स्वरलिपि पद्धतियां पढ़ो इन दोनों की, भातखंडे जी की और पलुस्कर जी की, ठीक है। और बता देती हूँ, ये पढ़ने के बाद फिर आप शुरू करो धीरे से, सबसे पहले सांगीतिक शब्दावली, ठीक है। अब सांगीतिक शब्दावली पढ़ना शुरू करोगे तो सबसे पहले आपको क्या पढ़ना है, कैसे आपको संगीत समझ में आएगा, मैं ये बता रही हूँ किस सीक्वेंस में पढ़ोगे। इस सीक्वेंस में पढ़ोगे तो सारी चीज़ें आप लोगों को क्लियर होते हुए चलेंगी, ठीक है। हाँ, एक चीज़ और छूट गई है, संगीत रत्नाकर से पहले बृहद्देशी, बृहद्देशी, ये मतंग मुनिकृत है। हालांकि इसके बारे में बहुत ज़्यादा नहीं पढ़ना है, थोड़ा ही पढ़ना होता है बस कि भाई मतंग मुनि जी ने पहली बार आ, मतलब आपको रागों के बारे में बताया, राग क्या होता है, राग शब्द का प्रयोग अच्छे से किया है, ठीक है। और भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी जो आप लोगों को थोड़ी थोड़ी पढ़नी है, बिल्कुल बिल्कुल सामान्य सामान्य, ठीक है। तो ये हो गया। देखो कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो एसटेट है चाहे वो बीपीएससी है, सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ होती है ये जानना कि आपको क्या नहीं पढ़ना है। आपके सामने बहुत सारा मटीरियल होगा, बहुत सारा मटीरियल, लेकिन ये समझ में नहीं आता कि उसमें से क्या नहीं पढ़ना है। सबसे सबसे मतलब इम्पॉर्टेंट बात यही होती है कि क्या आपको छोड़ना है। आपके सामने बहुत सारा मटेरियल हो तो सारा थोड़ी पढ़ लोगे, सारा तो आपके काम का नहीं है, तो उसमें कौन सा आपके काम का है और कौन सा आप लोगों को पढ़ना है वो ज़्यादा ज़रूरी है, है ना। तो ये ये थोड़ी इंपॉर्टेंट, क्योंकि जब आप पढ़ रहे हो तो आपको लगता है ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी इम्पॉर्टेंट है, मतलब सारी चीज़ों को, सारी चीज़ों की बात कर रही हूँ, ठीक है। चलो तो अब थोड़ा सा और बता देती हूँ इसके अलावा क्या क्या पढ़ना है आप लोगों को। तो पलुस्कर जी के बाद में जब आप ये सारी चीज़ें पढ़ लोगे तो फिर सांगीतिक शब्दावली में सबसे पहले पढ़ना आप लोग ध्वनि के बारे में, ध्वनि के बाद पढ़ना आप लोग नाद के बारे में, ठीक है, नाद के बारे में। नाद में फिर आपको आहत अनाहत नाद पढ़नी है, ठीक है, आहत नाद अनाहत नाद, फिर नाद के नाद के लक्षण पढ़ लेना, है ना, नाद के गुण पढ़ लेना, ठीक है। फिर उसके बाद में पढ़ना आप लोग श्रुति के बारे में, बाईस श्रुति पढ़ लेना, कौन कौन सी हैं, इनके नाम पढ़ लेना, है ना, श्रुतियों के प्रकार पढ़ लेना, विभाग प्रकार कह लो कितने प्रकार हो गए, ठीक है, ये पांचों प्रकार पढ़ लेना, दीप्ता आयता करुणा मध्या और मृदु, है ना, दीप्ता आयता करुणा मृदु और मध्या, ठीक है। तो प्रकार हो गए पांच, कौन कौन से? दीप्ता, आयता, करुणा, मृदु, मध्या, ये आपकी पांच जातियां कह लो, प्रकार कह लो, एक ही बात है। इनके बारे में पढ़ लेना, बाईस के बाईस नाम देख लेना एक बार, ठीक है, सीक्वेंस से एक बार देख लेना। फिर उसके बाद में स्वर पर आना, स्वर के प्रकार पढ़ लेना, ठीक है। प्रकार भी दो तरह के प्रकार होंगे, एक प्रकार तो वो जो आपके चल अचल वाले हो गए, ठीक है, चल अचल स्वर क्या होते हैं, और एक आपके कौन से प्रकार हो गए, एक प्रकार आपके हो गए आ, शुद्ध विकृत वाले, ठीक है, शुद्ध विकृत स्वर कौन से होते हैं ये पढ़ लेना अच्छे से। सात स्वरों को पढ़ना है आपको, सात स्वर होते हैं या बारह होते हैं, बारह होते हैं तो कुल बारह होते हैं और शुद्ध सात होते हैं, ठीक है ना। तो ये आप लोगों को पढ़ना है, ठीक है। नहीं बालक, जितना मैं पढ़ा रही हूँ उतना पढ़ ले रहे हो तो बहुत है, जितना मैंने कराया वो मोर देन सफिशिएंट है। फिर भी अगर किसी बच्चे को देखो, ऐसा नहीं होता ना कि आप सिर्फ बीपीएससी की तैयारी कर रहे हो, पढ़ना कभी ख़राब नहीं जाता। अगर आप स्ट्रेटेजी लेकर चल रहे हो, चीज़ें लेकर चल रहे हो, तो इससे आपका ही बेनिफिट है, ठीक है ना। तो ये हो जाएगा। और देखो इसके अलावा क्या क्या पढ़ना है आपको, ये हो गया। स्वर पढ़ने के बाद फिर आप आना राग पर। देखो यहाँ तक आपको पहले चीज़ें कंप्लीट कर लेनी है, फिर आपको राग पर आना है, ठीक है ना। तो देखो फिर आप राग पढ़ोगे, पहले राग शब्द के बारे में जानना, फिर राग के नियम जानना, जैसे कि मतलब कम से कम पाँच और अधिक से अधिक सात स्वर हो गए, ठीक है, किसी राग में होते हैं। फिर प्रकार पढ़ लेना, जैसे कि आपको पता है शुद्ध राग क्या होते हैं, छाया अलग राग क्या होते हैं, संकीर्ण राग क्या होते हैं, फिर ये सब पढ़ लेना, ठीक है। हालांकि मुझे लग रहा है मोटी मोटी सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को कराई ही हैं, है ना। और देखो इसके अलावा नियम पढ़ लेना, तो नियम में ये भी पढ़ना कि माँ और प एक साथ वर्जित नहीं होंगे, ठीक है। फिर आप लोगों को और क्या क्या पढ़ना है इसमें, ये भी पढ़ना है कि भाई सा कभी वर्जित नहीं होगा, कभी वर्जित नहीं होगा, ठीक है, सा कभी भी वर्जित नहीं होता। और भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं। <laughs> मनीषा ये हंसी आने वाली बात है भी, तुम्हें हंसी इसलिए आ रही है बालक क्योंकि तुम्हें ऐसा लग रहा है कि आ, दीदी बार बार हमें पढ़ने के लिए क्यों कहती हैं। भाई पढ़ने के लिए कह रही हूँ, तुम लोगों से मतलब पड़ोसी देशों पर बम गिराने के लिए नहीं कह रही हूँ, आतंकवादी बनने के लिए नहीं कह रही हूँ, पढ़ने के लिए कह रही हूँ। काहे तुम लोग परेशान हो, हैं? इतनी अच्छी तरीके से मैं आप लोगों को बता रही हूँ। एस्टेट का रिजल्ट कैसे लें, भगवान जी किस बारे में बात कर रहे हो तुम, मुझे समझ नहीं आ रहा किस तरह के रिजल्ट के बारे में बात कर रहे हो, जो चला गया है वो या जो आएगा वो, है ना। खैर अभी फ़िलहाल तो मैं जिसके बारे में बता रही हूँ वो सुन लो। सा कभी वर्जित नहीं होता राग में, और इसके अलावा राग के राग के जो आपके प्रकार हैं, है ना, तो वो पढ़ लेना। राग के प्रकार, ये जातियों की बात हो रही है, राग की जातियाँ कौन कौन सी होती हैं? वैसे तो तीन हैं, कौन कौन सी? संपूर्ण है, षाडव हैं और औडव हैं, ठीक है। लेकिन यही जातियां आगे बढ़ के कुल नौ जातियां हो जाती हैं। ऐसे करके आप राग पढ़ना शुरू करना, समझ में आएंगी चीज़ें। कहाँ जाएंगी चीज़ें, कहीं बाहर थोड़ी जाएंगी, यहीं आएगा, ठीक है ना, घूम फिर के तो यहीं आएगा। तो ये हो जाएगा। नियम पढ़ लेना सारे राग के बारे में, राग के बारे में छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी चीज़ें, सारी की सारी चीज़ें ये बस कर लोगे ना तो काफ़ी है, ठीक है। और फिर उसके बाद में आप लोग पढ़ना रागों का परिचय, रागों का परिचय। अब इन रागों के परिचय में कौन कौन से राग हैं, शुरुआत करना यमन से। यमन, भूपाली, दुर्गा, और आपका भीम पलासी, ठीक है, और आपका बागेश्वरी। कुछ भूल जाऊं तो बता देना, बागेश्वरी। और आपका क्या हो जाएगा? आ, मारवा। और क्या हो जाएगा? आ, बिलावल। और क्या हो जाएगा? देशकार। और क्या हो जाएगा आपका? और और सुन लो, और सुन लो, देशकार हो जाएगा। और हो जाएगा आपका तोड़ी, जिसको आप मियाँ की तोड़ी कहते हो, है ना, मियाँ की तोड़ी। बहार हो जाएगा, राग बहार, है ना। और हो जाएगा सोहनी, और हो जाएगा कामोद, और हो जाएगा केदार, और हो जाएगा श्री, और हो जाएगा आपका, याद दिलाओ और कौन कौन से राग हैं? हाँ, मल्हार, मल्हार याद दिलाओ। और कौन कौन से राज राग राग हो जाएंगे बाकी बताओ। हाँ, दरबारी का आसावरी है, सही बात है, आसावरी है। याद दिलाते रहो थोड़ा थोड़ा, कुछ मैं भी भूल जाती हूँ कभी कभी। और कौन सा हो जाएगा? हाँ, आसावरी हो गया, बसंत हो गया, और हाँ श्री हो गया, कामोद हो गया, पूरिया धनाश्री हो गया, पूरिया धनाश्री हो गया। कोई नाम छूटना नहीं चाहिए। दरबारी कानड़ा लिख दिया मैंने, दरबारी कानड़ा, ठीक है। और बता रही हूँ और कौन सा था, और याद लो। हाँ, मालकौंस था, काफ़ी था, काफ़ी है, मालकौंस है। और याद दिलाओ कौन सा हो जाएगा, कोई राग भूलनी नहीं चाहिए मैं। खमाज हो गया, छाया नट हो गया, हाँ छाया नट हो गया, हमीर हो गया, छाया नट हो गया, हमीर हो गया, और कौन सा हो गया? और याद दिलाओ, पीलू हो गया, बिल्कुल सही बात, पीलू हो गया, देश हो गया, देसी हो गया, राग देसी हो गया। और कौन सा होगा? शंकरा हो गया, ठीक है, शंकरा जय जयवंती, ठीक है, मुल्तानी। और कौन सा हो गया? शंकरा हो गया, जय जयवंती हो गया, टेढ़ी खीर है बालक, सीधी खीर नहीं है ये। और कौन सा हो गया? पीलू हो गया, आ, गौड़ सारंग हो गया, सही बात, गौड़ सारंग हो गया, गौड़ सारंग हो गया। और कोई राग तो नहीं भूल गई हूँ मैं? आ, भैरवी हो गया, जौनपुरी हो गया, बिहाग हो गया, बिहाग, जौनपुरी, भैरवी, भैरवी हो गया। और कौन सा राग रह गया? पीलू हो गया, भोपाली मैंने लिख दिया, हिंडोल मैंने लिख दिया, नहीं और कोई भी बचा है क्या? खमाज नहीं बोला मैंने, खमाज बोल दिया शायद। वृंदावनी सारंग रह गया है, वृंदावनी सारंग रह गया है, वृंदावनी सारंग। एक आध दो राग और बच गया हो तो उसको ठीक ठीक लगा लीजिएगा, ठीक है। बाकी ये तो आपको करने ही है, ठीक है। तो ये आपके राग हो जाएंगे जो आपको तैयार करने हैं। सुनने में लग रहा होगा कि इतने सारे बता दिए आपने, भाई इतने सारे आ रहे हैं तो करना तो पड़ेगा। तिलंग नहीं लिखवाया क्या मैंने? अच्छा, तो ये राग हो गए। अब इन रागों का समय सिद्धांत याद करने का और बाकी याद करने का तरीका बता रही हूँ, ठीक है। क्या करना, सबसे पहले थाट लेना, ठीक है। थाट के अनुसार आप अपने राग बांट लेना, किस थाट में कौन से राग, फिर इनके वादी संवादी के अनुसार बांटना। मैं मैं तुम्हें बांटने का तरीका बता रही हूँ, राग को कैसे याद करोगे शॉर्ट ट्रिक में। आपको राग राग याद करने तो क्या करना, सबसे पहले कॉलम बनाना थाट, ठीक है। थाट के हिसाब से राग लिख लेना। मान लो आपको कल्याण थाट के राग निकले हैं, सारे सारे कल्याण थाट के राग लिख लेना, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल, आप लोग तो सारा कर ही चुके हैं, आपको सिर्फ रिवीजन की जरूरत है। जिन्होंने नहीं किया मैं उनके लिए बता रही हूँ, ठीक है ना। तो थाट लिख लेना पहले, थाट के हिसाब से राग लिख लेना, ठीक है। फिर दूसरा दूसरा कॉलम बनाना आप किसका, राग के गायन समय का। अब उसे दो हिस्सों में बांटना, पूर्वार्ध उत्तरार्ध में। ऐसे मत बांटना प्रहर में बांट दो, नहीं, पूर्वार्ध उत्तरार्ध में बांटना, ठीक है ना। हाँ बिल्कुल। तो इसको कैसे बांटोगे, गायन समय, और गायन समय के दो हिस्से करना, एक पूर्वार्ध बनाना और एक उत्तरार्ध बनाना। इससे आपको याद करना इजी हो जाएगा, ठीक है। मैं इजी बता रही हूँ कैसे बनेगा, ठीक है। हाँ, तो पूर्वार्ध उत्तरार्ध दो हिस्सों में बांटना, बारह बारह घंटे का। दूसरा तरीका। तीसरा तरीका, वादी के अनुसार बांटना, उत्तरांग पूर्वांग के अनुसार, ठीक है। तो तीसरा वादी संवादी के अनुसार बांटोगे। वादी संवादी के अनुसार कैसे बांटना, पूर्वांग में गाया जा रहा है या उत्तरांग में गाया जा रहा है, उत्तरांग प्रधान है, पूर्वांग पूर्वांग प्रधान है, उसके अनुसार बांटना, ठीक है ना। तो इससे आप लोगों को मतलब बहुत फ़ायदा हो जाएगा। अगर आप इस तरीके से थाट के हिसाब से राग को डिस्क्राइब कर लेते हो तो समझो आप लोगों के लिए बेहतरीन तरीका है ये, ठीक है। ऐसे आप लोग राग पढ़ोगे। तो भाई ये कुछ ज़रूरी चीज़ें थी जो मुझे लगा आप लोगों को तैयारी के लिए बतानी चाहिए, और ये सिर्फ एस्टेट में नहीं बीपीएससी में भी काम आएंगी। शाम को भी मुझे सेम चीज़ें रिपीट करनी है, बहुत सारी चीज़ें बतानी है आप लोगों को। आशा कर रही हूँ कि आज का सेशन आप लोगों को इंपॉर्टेंट लगा होगा, आप लोगों को महत्वपूर्ण लगा होगा, है ना। बाकी मैं आपको बता दूँ थोड़ा सा, अगर आप लोग ये चाहते हो कि भैया ये सब झंझट ना हो और आप लोग एस्टेट की तैयारी को बेहतर बनाना चाहते हो अपनी, तो क्या कर सकते हो। उसके लिए आप लोग बेसिक से लेके एडवांस तक मैं आप लोगों को फिर से पढ़ाने जा रही हूँ एस्टेट, ठीक है। फिर से दोबारा से दोबारा से एक फ्रेश बैच स्टार्ट हो रहा है। अगर कोई बालक ऐसा है जो चाहता है कि भाई ये सारी चीज़ें उसे एक ही जगह पर इत्मीनान से मिल जाएं, अलग अलग कुछ भी करना ना पड़े। अगर आप लोग चाहते हैं कि अलग अलग आपको अलग अलग तरीके से ना पढ़ना पड़े, एक ही जगह पर सारी चीज़ें मिल जाएं, वो भी क्वेश्चंस के साथ मिल जाएं, तो उसके लिए आप एस्टेट का जो हमारा अभी तीसरा फेज़ आ रहा है, है ना, 3.0, अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हो तो मैं बता देती हूँ कैसे आप लोग ज्वाइन कर सकते हो, उसका तरीका मैं बता देती हूँ, ठीक है। जनक आ रहा है आपका अगला, जनक का एक नया वेरिएंट आ रहा है, न्यू वेरिएंट, ठीक है, एक न्यू वेरिएंट जनक का आ रहा है। पढ़ाने का तरीका उसमें थोड़ा सा अलग होगा मेरा, मैं उन चीज़ों को थोड़ा सा अलग तरीके से, हाँ EMRS के लिए भी बिल्कुल बात करूँगी। ये सारे टॉपिक EMRS के लिए भी इक्वली इम्पॉर्टेंट हैं, ठीक है। और बता दूं EMRS का बैच भी आपका आएगा, थोड़ा सा धैर्य रखो, EMRS के लिए मैं अभी रुकी हुई हूँ, ठीक है ना। अब मैं बता रही हूँ कैसे आप लोग नए जनक से जुड़ सकते हो। उसके लिए क्या करना, उसके लिए जाना गूगल। अगर किसी बच्चे को इंपॉर्टेंट लगता है तभी वो करे, ठीक है। कैसे जुड़ना है वो बता रही हूँ। और जिन बच्चों के पास महापैक होगा उन्हें तो परेशान होने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है ना। तो देखो क्या करना है, गूगल पर जाना और सर्च करना Adda247। सर्च करोगे पहला ही विकल्प आएगा, इस पर क्लिक कर लेना। यहाँ क्लिक करोगे तो क्लिक करने के बाद देखो आपको यहाँ ऑल कोर्सेज दिखाई देगा, यहाँ क्लिक करना, स्टेट एग्जाम पर क्लिक करना। जो बालक यहाँ पर पीडीएफ मांगते हैं ना, मन करता है सामने हो तो पेन फेंक के मारती, पूछो क्यों? पीडीएफ के चक्कर में पढ़ रहे हो तुम लोग, कॉपी पेन लेकर के नहीं बैठ सकते हो पढ़ने के लिए। पढ़ोगे ऐसे तुम लोगों को फायदा है। रोज पीडीएफ पीडीएफ की मांग हो, भाई पीडीएफ के बजाय तुम लोग कॉपी पेन का इस्तेमाल करो, तब ना याद होगा। कहते हैं हमसे याद नहीं होता है। तो देखो स्टेट एग्जाम पर जाना, बिहार पर जाना। और देखो अगर कोई बैच नहीं ज्वाइन करना चाहता तो भी परेशान मत हो। तीन बजे वाली क्लास को रेगुलर रखो, तीन बजे वाली जो क्वेश्चंस की क्लास है अगर उसको कोई अच्छे से कर रहा है तो उसको फायदा होगा, बिल्कुल होगा, ठीक है।
चलिए, हाँ बिल्कुल मनीषा, बिल्कुल EMRS का अलग बैच आएगा, ठीक है। स्टेट एग्जाम में बिहार पर जाना, एस्टेट पेपर वन लिखा है, इस पर क्लिक करना, तो आपके सामने आ जाएगा जनक, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा बता दूं आपको जनक में आप कैसे एनरोल कर सकते हो। आ, ये बैच आपका कौन सा वाला बैच है भाई, मुझे ज़रा एक मिनट का समय देना, ज़रा रुकना सभी लोग, देखूं कहाँ है आपका जनक। हाँ शायद एक सेकेंड, नहीं भाई अभी शायद आया नहीं है, अभी शायद आया नहीं है वो जनक, ठीक है। नया बैच आपका आने वाला है, आप उस बैच को ज्वाइन कर सकते हो। बाकी तो आपको सारी चीज़ें पता ही है। हाँ ज़्यादा अच्छा होगा, मैं तो बार बार कहती हूँ महापैक ज्वाइन करो, उसमें सारे बैचेज आप लोगों को मिल जाएंगे। ऑल कोर्सेज पे जाना, स्टेट एग्जाम पे जाना, बैंकिंग की बजाय स्टेट एग्जाम पे यहाँ जाना, बिहार पे जाना, एस्टेट पेपर वन पर क्लिक करना, यहाँ देखो लिखा होगा शिक्षक भर्ती का महापैक, ठीक है, इस पर क्लिक कर लेना। क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पर आओगे, ये देखो यहाँ बारह महीने पे क्लिक करना, क्योंकि अब तो ऑफर ख़त्म हो गया है। जब मैं आपसे आप लोगों को बार बार याद दिला रही थी तो आप लोगों ने ध्यान नहीं दिया उस बात का, है ना। आप देखो ऑफर ख़त्म हो गया है, Buy Now के ऑप्शन पे क्लिक करना। हालांकि अभी भी इस पर बहुत बड़ा प्राइस ड्रॉप है, ये लगभग साढ़े पच्चीस सौ का बैच था जो अभी इस समय आपको लगभग उन्नीस सौ के आसपास में मिलता है। एंटर कूपन कोड पे जाना और क्या कर लेना, यहाँ पर लिख लेना वाई सेवन फोर ज़ीरो, ठीक है। वाई सेवन फोर ज़ीरो जैसे ही अप्लाई करोगे, अप्लाई करते ही तुरंत आपको यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। ये बारह महीने का है, इसमें आपके सारे बैचेस ये वाले इंक्लूड होंगे, ठीक है। मैराथन आपकी शनिवार को होगी, आठ बजे से ग्यारह बजे तक होगी सुबह में, और यहीं होगी बिहार अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन के यूट्यूब चैनल पर। बाकी मैं आपसे शाम को मिलूंगी, बीपीएससी के लिए हम शाम को बात करेंगे, बीपीएससी के विषय में भी चर्चा होगी, कैसे आपको पढ़ना है, क्या क्या आपको स्ट्रेटेजी रखनी है, उसके बारे में भी बात होगी, ठीक है। तो चलिए मिलेंगे शाम को सात बजे, तब तक के लिए आप लोगों से।